हलो एवरिवन आप सभी कास्वागाई दोस्तों आज आपके लिए बहुती कमाल का वीडियो लेकिया है तो आज की वीडियो में टोटल 5 कोशन लेकिया हूं रीजनिंग के दोस्तों तो पूरे वीडियो को इंटर जरूर देखेगा दोस्तों हरे चीज़ सेखने के लिए और वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करो कि एक अच्छा कमेंट कर देना और जितना हो सब्कीई को कैसे शीक्षों चैकई उविडियो चली दोस्तों आपर पहला कोसल लेकिया है देखेगए दूरै इसे कोसल में यहाँ एकशाम में कि 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 total 15 है तो यहाँ पर आप 15 लिखोंगे और 15 को कैसे split करोगे यहाँ पर इस तरह से split करोगे 5 multiplied 3 से split कर लोगे 5 x 3 कितना होता है? 15 होता है अब क्या करोगे यहाँ पर 1, 2, 3, 4, 5 तो यहाँ पर cut कर लेजिए 1, 2, 3, 4, 5 तो यहां पर कट कर लिया तो यहां पर क्या होगा यहां पर E है धीक है और यहां पर F है तो यहां यहां पर देखें, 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 यहां पर देखें जाएगा तो उम्हीद करता हूं दोस्तों ऐसे को से एक्जाम में आ जाए तो अब आप इसे सॉल कर पाओगे तो चलिए दोस्तों आपके लिए और एक कुश्ण तो चलिए दोस्तों अब यहाँ पर देखो कि 1 और यह तूर यह थी हो गया सिंपल दोस्तो अब देखो कि लास्ट में थ्री था तो यहां पर थ्री करोगे और थ्री का क्यूग निकालोगे तो 27 आंसर होगे आपका वह इस फिगर के अंदर नंबर और ट्रेंगल कितने है दोस्तो 27 है एकदम सिंपल कुश्चन है दोस्तो ऐसे एक्जाम में आ जाए तो आप आप लुगे तो चलिए दोस्तो आपके लिए और एक कुश्चन देखें दोस्तो ऐसे कुश्चन एक्जाम में आ जाए तो बहुत अदर टाइम वेस्ट होता है इसे सौल करने में लेकिन दोस्तो अगर आप लॉजिक समझ लोगे ना तो सिंपल कर सकते हो क्या करना इन तीन नंबर को मैं प्लस कर लेता हूँ एक दूसरे के साथ ठीके अब देखो 12 प्लस 18 कितना होगा 30 होगा और 30 प्लस 30 कितना होगा 60 होगा ठीके यहाँ पर 6 लाना है मुझे तो क्या करूँगा मैं यहाँ पर 10 कर दूँगा मैं तो क्या होगा 10 6 हा कितना हो जाएगा 6 हो तो यहाँ पर 6 आ गया है यही logic को यहाँ पर use करता हूँ मैं तो आप देखोगे 16 plus 24 करूगे तो 40 मिलेगा और 40 को दोस्तो 40 से plus करूगे तो आपको 80 मिल जाएगा देखे 8 मुझे लाना है तो क्या करना होगा divide by 10 करना होगा तो देखे यह logic set हो गया है तो यहाँ पर logic set हो गया ह तो इसका answer भी हम easily find कर पाएंगे same logic से तो इक काम करता हूँ इन तीनों को मैं एक दूसरे का साथ plus कर लेता हूँ तो मुझे मिलेगा 90 मिलेगा यहाँ पर 10 से divide किया था तो क्या करूँगा यहाँ पर भी 10 से divide करूँगा मैं तो मुझे answer क्या मिलेगा 9 मिलेगा मुझे option C आप आपका right answer हो जाएगा तो उम्हीर करता हूँ दोस्तों ऐसे question exam में आ जाए तो अब आप easy solve कर पाओगे तो चलिए दोस्तों आपके लिए और एक question अब देखो कि दोस्तों यहाँ पर क्या दिया है यहाँ पर दिया है यहाँ पर दिया है तो कौन सा day होगा 61 days के बाद ठीक है तो simple करना क्या है आपको यह 61 दिया है आपको तो 61 को क्या करोगा 7 से divide कर लोगे अब 7 से divide क्यों करना है आपको तो आपको बता दो दोस्तों हपते में 7 दिन होते है तो यहाँ पर 7, 8, 56 तो 7, 8, 56 और यहाँ पर remainder में क्या होगा 5 आएगा ठीक है अब 5 आ गया तो यहाँ पर Monday दिया है तो Monday में 5 प्लस करना है प्लस कैसे करोगे आएग होता है देखे यहाँ पर 1, 2, 3, 4, 5 तो यहाँ पर Monday दिया है तो क्या होगा Tuesday उसके बाल Wednesday, Thursday, Friday, Saturday मतलब दोस्तों it will be क्या होगा Saturday होगा मतलब option B आपका right answer हो गया 61 days के बाद क्या होगा Saturday होगा जैसे कि सभी लोग जा उस्तों वापडेट किया है तो आपके लिए दोस्तों आपके लिए दोस्तों चाह वह एक चैप्टर का वॉक हे अच्छे से बनाया हुआ है तो अगर आप ये book purchase करना चाहते हो तो description में link दिया है आप जाके purchase कर सकते हो और exam की तैयारी आप अच्छे से कर सकते हो तो all the best इसे solve कैसे करूगे ये भी दोस्तों काफी important question है और काफी tough question है यहाँ पर देखोगे तो यहाँ पर 35 दिया है तो आको क्या लगेगा कि यहाँ पर मैं काम करता हूँ 5 को multiply by 7 कर लेता हूँ तो 5-7 जया कितना होगा 35 हो जाएगा लेकिन दोस्तो यहाँ पर 8 दिया है तो 8 को मैं 7 से multiply करूँगा मैं तो 56 आएगा तो यहाँ पर 56 option में है कहीं पर भी नहीं है, तो क्या करना होगा कुछ और लॉजिक लगाना होगा हमें तो यह काम करता हूँ मैं, यहाँ पर दोस्तो, 5 का स्क्वेर करूँगा मैं तो 25 मिलेगा, मुझे 30 मुझे लाना है, तो यह काम करता हूँ यहाँ पर 5 multiply 2 कर लेता हूँ तो यहाँ पर 10 मिल जाएगा दोनों को plus कर लूँगा मैं, तो यहाँ पर 35 आजाएगा, तो यही logic से यह number solve करता हूँ मैं तो यहाँ पर दोस्तो, 8 लिखा मैं 8 का square करूँगा, तो क्या मिलेगा मुझे 64 मिलेगा, तो यहाँ पर 64 लिखूँगा मैं, इतना clear हो गया अब मैं क्या करूँगा, 8 multiply 2 करूँगा, तो यहाँ पर 16 हो जाएगा तो यहाँ पर क्या होगा दोस्तो, यहाँ पर आजाएगा 80 आजाएगा, अगर इन दोनों को plus करूँ तो मैं, तो option क्या होगा option A आपका right answer हो जाएगा और इस question मा के जगा पर क्या होगा 80 आएगा, तो उमीद करता हूँ दोस्तो जो भी मैंने इस वीडियो में सिखाया आपको समझ में आ गया होगा, फिर भी कोई doubt हो तो please comment कर बताएगे, यह वीडियो वीडियो